सब्सक्राइब कीजिए ये से क्लासिस चैनल को और बेल आइकन दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वेल दिस वन फोर्टी थर्ड ये कुछ नहीं ये बहुत सिंपल है इसको बस आपको क्या करना है ठीक से लिक लेना है अब आपको पता है ये 8 2 इसको क्या करते हैं इन दोनों का मुल्टिप्लिकेशन होता है basically इसको मैं सबसे पहले लिख लूँगा so 7 और 8 का multiplication आता है और उसमें यह जो उपर numerator होता है उसको add करना होता है और ती नीचे यह जो 7 है जैसा है वैसा off का मतलब होता है multiplied by so यह 1568 plus 265.75 equal to यह जो question mark है लेट इसको यह पकड़ लेते हम और यह हो गया आपका 2455.60 so आपका यह बन जाएगा पहले आप इसे solve करोगे this implies seven-eighths of 56 plus 258 divided by seven multiplied by 1568 plus 265.75 equal to x plus 2455.60 so यह आपका यहागा seven two's are 14 एक बचा 16 हो गया seven two's are 14 दो बचा 28 हो गया seven fours are 28 अब इन दोनों का multiplication करेंगे हम तो आप यह रफ मैंने रफ में कर लिया है आप भी कर लो 12992 यह जो है आपका multiplication आएगा plus यहाँ पे आपका 265.75 is equal to x plus 2455.60 अब आपको सब कुछ पता है क्या करना इसके आगे यह equal to x रहेगा और यह जो इदर addition में है इदर आके subtraction में आ जाएगा so यह 12992 plus 265.75 और यह minus 2455.60 अब बस decimal के नीचे decimal लगा के यह बात solve करने आपको मतलब सबसे पहले आप इन दोनों का addition करोगे किस तरीके से करोगे यह मैं बता रहा हूँ decimal के नीचे decimal बहुत बार बता चुका हूँ अब बोलने की भी गुंज़ईश नहीं है उसके आगे दो जिरो लगाऊंगा क्योंकि यहाँ पे दो decimal places है और decimal के नीचे decimal और 75 यहाँ पे आएगा देखो बच्चे और बाद में यहाँ पे आएगा 265 और इनका addition जो भी आएगा आप कर लो यह 5, यह 7, 0.7, 9, 6, 15, 9, 2, 11, 1, 12 और यह 2, और एक 3, और यह 1 अब इस से इसको सब्ट्रैट करना है माइनस decimal के नीचे decimal decimal places के नीचे decimal places और बाकी 5, 5, उसके बाद यह 4 और यह 2, ठीक है अब आएगा माजा, इसको solve करो गी सो यह आपका आता है 5, 1.2, 0, 8, 0, 1 so 1, 0, 8, 0, 2, 0, 1, 5 so this is your answer उसके बाद है यह कुछ नहीं है बस इस simplification करना है, simplification ही करना है इसमें कुछ भी नहीं है बहुत इस simple, simple, आसान, आसान से questions है देखे, कैसे करेंगे अब अब इसको फटाफट, फटाफट सॉल करते है यह 8 इंटो 4 32 प्लस 1 is 33 divided by 4 minus 4 इंटो 5 कितना होता है 20 प्लस 1 21 divided by 5 उसके बाद यह प्लस 2.8 उसके बाद प्लस 4 divided by यह जो question mark है इसकी जगा पर एकस है, इसको solve करना है equations कैसे solve करने है, इसी की practice हो, यह बहुत important है क्योंकि equations solve करते वक्ट, जो आप transfer करते हो अलग-अलग members को, terms को, उसमें बहुत confusion होता है कहां पर plus, कहां पर minus निकालना है कहां पर multiplication का division कब हो जायागा यह समझता है, तो यह ठीक से समझता है is equal to 5.33 so we have to solve this equation for x only अब यहां पर यह decimal point हमको लग रहा है यहां पर दीक रहा है, तो simple है मैं सभी को decimal point में convert कर लूँगा so यह बन जाएगा आपका यही में मुझे लिखना चाहिए था actually यह क्या होता है, 8 plus 1 by 4 दिखे, कैसे मैं directly लिख सकता हूँ 8 plus 1 by 4 so 8 plus 0.25 होता, simply मुझे 8.25 बन जाएगा यह मेरा बन जाएगा 5 for the 25.2 so 4.2 बन जाएगा plus यह है आपका 2.8 plus 4 by x equal to 5.33 उसके बाद हम क्या करेंगे addition कर लेंगे सभी members की देखे, यह जो है इधर जाएगा, तो minus का plus हो जाएगा, और इन दोनों का addition होगा, इन दोनों का addition decimal place के नीचे decimal place लिख के करना है, so 8.25 and 2.8 देखे, इस तरीके से करना होगा, 2.8 यहाँ पे 0, so यह 5 बनेगा 8201 11 होगे, ठीक है समझ रहा है ना, so 11.05 so मेरे पास आएगा 11.05 plus 4 by x is equal to अब यह जो है minus वाला इदर आके plus होगा, so आपके पास आएगा, यह 5.33 plus 4.2 so मेरा बनेगा यह 359 so this will be my 9.53 अब यह जो इधर एडिशन में है इधर जाके subtraction में इधर से इधर जब जाएगा यह, तो इधर subtraction में आएगा so 4 by x देखे, जल्दबाजी नहीं करने हैं यहाँ पर गलती क्या करते हैं लोग, students यह बोलते हैं कि यहाँ पर x division में है, तो मैं directly इसको इधर multiplication में ले जाऊँगा और ऐसा कर देते हैं 11.05 plus 4 is equal to 9.53 multiplied by x, ऐसे नहीं होता भी यह, सबसे पहले आपको इस term को इधर लेके जाना पड़ेगा, उसके बाद x को आपको क्या करना होगा x को आपको उसके बाद change करना होगा बाद समझ में आ रही ना so पहले इस को नहीं, पहले इस term को इस term को लेके जाएंगे so 4 by x is equal to 9.53 minus 11.05 अब इसको भी क्या करेंगे, इधर हम बाद जूमें solve करके लेंगे 9.5 यहीं से देखो, यहीं से minus 11.05 तो इसको कैसे करते हैं, यह तो number बड़ा हो गया ना तो क्या करेंगे हाँ, यहाँ भी इसलिए गलती हो रही है यह जो आपका negative क्यों आ रहा था, इसको भूलना ने यह number रहेगा ना मेरा इधर लिखना minus 2.32, तो हर जगा प्याएगा यह minus 2.32 तो यह minus 2.32 तो यह और यह यह दोनों इधर चले जाएंगे तो इधर क्या क्या आएगा यह plus 4.2 यह तो मैंने कर लिया plus इसमें और मुझे इसको transfer करके 2.32 करना होगा तो यहाँ पे मुझे और एक addition करना होगा 2.32 का 2.32 जो कहाएगा 58.11 11.85 बन जाएगा मेरा यह यह जो नंबर है यह वाला नंबर यह 11.85 मतलब यह भी वाईसा है बनेगा So, this will be 11.85 अब मेरे पास आएगा 4 by x is equal to इन दोनों का subtraction 11.85 minus 11.05 यह तो पता है बहुत ही simple है यह 0 और यह 2 Sorry, यह 0 और यह 8.00 So, मेरे पास आजाता है 0.8 अब यह x division में है इदर multiplication में आजाएगा So, 4 is equal to 0.8 into x अब यह x यह जो है multiplication में है तो इसके नीचे division में आजाएगा So, finally मेरे पास आएगा 4 divided by 0.8 is equal to x अब इसका decimal place काट दूँगा तो यह 0 और यह जाएगा So, 8 5 जा 40 x So, x is equal to 5 C is the option